Welcome to my channel Netika study point. मैं हूं नीति और आज हम जानने वाले हैं fruit के बारे में, जिसे hindi में कहा जाता है फल। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। यहाँ पे अगर हम देखते हैं fruit क्या होता है, तो हम सभी जानते हैं कि fruit पौधों से प्राप्त होने वाला पार्ट होता है जिसको हम अपने खाने में यूज़ करते हैं और इसे hindi में फल कहते हैं। fruit जो है वो बहुत ही टेस्टी होता है और इसका न्यूट्रिटिव वैल्यू भी बहुत ही ज़्यादा होता है, क्योंकि fruit में बहुत सारे विटामिन मिनरल्स जो हैं वो पाए जाते हैं और ये हमारे हेल्थ के लिए बहुत ही अच्छा होता है। आज हम इस वीडियो में यहाँ पे देख रहे हैं fruit का स्ट्रक्चर। अगर यहाँ पे देखते हैं fruit क्या होते हैं, तो fruit जो हैं वो ओवरी से मॉडिफाई होते हैं। अब यहाँ पे थोड़ा कंफ्यूजन हो सकता है कि पौधे में जो fruit बना, जो कि ओवरी से बना, वो किस प्रकार से बनता है। इसके लिए सबसे पहले हमें किसी भी प्लांट के फूल को या फ्लावर को देखना पड़ेगा। अगर फूल को देखते हैं तो फूल में यहाँ पे ओवरी प्रेजेंट होता है, जो कि फीमेल वाला पार्ट होता है। इस ओवरी, ये जो ओवरी है उसके अंदर यहाँ पे हमारा ओव्यूल भी पाया जाता है। तो सबसे पहले प्लांट है, प्लांट में फूल पाया जाता है, फूल में यहाँ पे ओवरी पाया जाएगा और ओवरी के अंदर ओव्यूल पाया जाता है। और ये जो ओवरी है वो बड़ा होकर fruit बनाता है और जो ओवरी के अंदर ओव्यूल है वो क्या बनाएगा, हमारा सीड बनाएगा। तो आप जब भी फल खाते हैं तो फल के अंदर देखते होंगे सीड, तो यहीं पे हमें पता चलता है कि ओव्यूल जो है वो मॉडिफाई होकर सीड में चेंज हो जाता है। अब यहाँ पे हम देखते हैं कि fruit का फंक्शन क्या होता है। सबसे पहले तो देखें तो इसके अंदर सीड या फिर बीज पाए जाते हैं। तो सबसे मेन जो फंक्शन है fruit का यही हो जाता है कि ये हमारे जो बीज हैं, सीड है, उनको प्रोटेक्ट करता है, प्रोटेक्शन प्रोवाइड करता है ताकि वो सुरक्षित रहें और आगे चल के जब भी उस बीज को लगाया जाए तब उससे नया पौधा बन पाए। तो जो हमारा fruit है उसका फंक्शन यही हो जाता है। चलिए अब यहाँ पे देखते हैं fruit का स्ट्रक्चर क्या होगा। सबसे पहले अगर देखें स्ट्रक्चर में तो सबसे बाहरी जो लेयर है उसे एपीकार्प कहा जाता है। आप fruit को देख रहे हैं, fruit का जो ऊपरी भाग है, छिलका है, उसे एपीकार्प कहा जाता है। इसके अंदर जो खाने वाला पार्ट होता है, ईटेबल पार्ट होता है, फ्लैशी पार्ट होता है, जिसको हम खाने में यूज़ करते हैं, उसे mesocarp कहा जाता है। इसके बाद यहाँ पे अगर और एक स्ट्रक्चर देखें तो एक लेयर और पाया जाता है जो कि यहाँ पे रफ होता है, टाइट होता है और इसे endocarp कहा जाता है। इसी endocarp के अंदर हमारा जो सीड है वो प्रेजेंट होता है और बहुत ही सुरक्षित तरीके से इसके अंदर पाया जाता है। तो सबसे पहले जो पार्ट था वो है हमारा छिलका, जिसे एपीकार्प कहा जाता है। उसके बाद mesocarp है, उसके बाद हमारा endocarp है, उसके बाद सबसे अंदर में सीड हो जाएगा। वीडियो आगे बढ़ाने से पहले चलिए देख लेते हैं कमेंट्स ऑफ द डे। दोस्तों थैंक यू सो मच, आपका कमेंट जो है वो हमारे लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट होता है, क्योंकि आपके कमेंट से हम मोटिवेट होते हैं। तो ज़रूर आप अपना फीडबैक दीजिए कमेंट की, कमेंट के द्वारा, ताकि हमको पता लग पाए कि आपको हमारा वीडियो कैसा लगता है।
यहाँ पे
fruit की अगर हम टाइप की बात करते हैं तो उनके डेवलपमेंट के हिसाब से यहाँ पे दो टाइप के होंगे, पहला है ट्रू और दूसरा है फॉल्स। अगर ट्रू fruit की बात करते हैं तो मैंगो का एग्जाम्पल ले सकते हैं। यहाँ पे अगर आप देखेंगे किसी भी फूल को तो मैंने बताया ओवरी, ओवरी के अंदर ओव्यूल जो कि आगे चल के fruit बन जाता है, और इस ओवरी, ओवरी जो है उसके नीचे जो डंठल पाया जाता है जिसे थैलेमस कहा जाता है, वो भी फूल में पाया ही जाएगा। तो यहाँ पे जब fruit हमारा बनता है ओवरी और ओव्यूल को मिलाकर, जब ओवरी मॉडिफाई होकर fruit बना लेता है तब इसे कहा जाएगा ट्रू fruit. इसमें केवल हमारा जो ओवरी है वही fruit में चेंज हो रहा है। बट यहाँ पे अगर फॉल्स fruit की बात करते हैं तो कुछ जो आ, हमारी ओवरी हैं उनके चारों ओर जो थैलेमस है वो एक लेयर बनाता है, उनको चार उनको किनारे से घेर कर रखता है, और बाद में यहाँ पे जो हमारा थैलेमस है वो उस ओवरी के साथ बड़ा होते जाता है और fruit बना लेता है। इसे फॉल्स fruit कहा जाता है। एग्जाम्पल के तौर पे अगर आप देखेंगे तो एप्पल जो हमारा सेब है वो फॉल्स fruit है, क्योंकि जो हमारा खाने वाला पार्ट होता है एप्पल में वो थैलेमस होता है, ना कि ओवरी। अगर और फॉल्स fruit का एग्जांपल देखें तो स्ट्रॉबेरी भी जो है वो फॉल्स fruit है।
स्ट्रॉबेरी में जो खाने वाला पार्ट होता है वो थैलेमस होता है और इसके जो अंदर है वो हमारे ओवरी और सीड जो है वो छोटे छोटे पाए जाएंगे। यहाँ पे हमने देखा fruit का स्ट्रक्चर। चलिए कुछ ऐसे वर्ड देखते हैं जो कि हमारे fruit के साथ जुड़े हुए हैं। सबसे पहला होगा पार्थिनोकार्प, जो fruit फर्टिलाइजेशन के बिना ही प्रोड्यूस हो जाए तो उसे यहाँ पे पार्थिनोकार्प कहा जाता है। अगर आप प्लांट की बात करते हैं तो फर्टिलाइजर, फर्टिलाइजेशन होगा और ओवरी के अंदर ओव्यूल बनेगा और इस ओव्यूल और ओवरी से बड़ा होकर यहाँ पे फल और सीड बनेगा, हमने पहले ही जान लिया। बट फर्टिलाइजेशन की जो प्रोसेस हो वो ना हो तब जो फल बनेगा उसे कहा जाता है पार्थिनोकार्प और इसका एग्जाम्पल है बनाना। बनाना में यहाँ पे हमारा फर्टिलाइजेशन नहीं होता है। नेक्स्ट अगर देखें जियोकार्पिक fruit, अगर जियोकार्पिक fruit की बात करें तो कुछ जो fruit होते हैं वो ज़मीन के अंदर मिट्टी में पाए जाते हैं, ऐसे fruit को जियोकार्पिक fruit कहते हैं। यहाँ पे अगर आप देखेंगे ग्राउंड नट या मूंगफली जो कि एक जियोकार्पिक fruit है। वैसे तो इसे नट के नाम से जोड़ा जाता है ग्राउंड नट, बट एक्चुअल में ये नट नहीं होता, ये fruit होता है जो कि ज़मीन के अंदर पाया जाता है। अगर आप किसी भी मूंगफली के प्लांट को देखेंगे तो इसके जो फूल हैं वो ज़मीन के ऊपर पाए जाते हैं। तो ज़मीन के ऊपर अगर पाए जाएंगे तो जाहिर सी बात है जो fruit है वो ऊपर ही बनना चाहिए, बट कुछ ऐसी प्रोसेस इनमें होती है कि जो fruit हैं वो ज़मीन के ऊपर ना होकर ज़मीन के नीचे ही हो जाते हैं और इन्हें कहा जाता है जियोकार्पिक fruit. तो इस प्रकार से अगर हम देखें तो हमारा जो fruit है वो सीड को प्रोटेक्शन प्रोवाइड करता है। इनमें एपिकार्प, mesocarp, endocarp और सीड प्रेजेंट होते हैं और अलग-अलग टाइप के fruit जो हैं वो पाए जाते हैं। दोस्तों आज का हमारा वीडियो इतना ही। चलिए इस वीडियो से रिलेटेड एक क्वेश्चन देख लेते हैं ताकि हम ये जान पाएँ कि आपको ये वीडियो कितना समझ आया और साथ ही ये जान पाएंगे कि आपको ये वीडियो कितना अच्छा लगा। अगर हम यहाँ पे देखते हैं ट्रू fruit का एग्जाम्पल क्या हो जाएगा, ऑप्शन है मैंगो, स्ट्रॉबेरी या फिर एप्पल। आंसर कमेंट करके दीजिए, ज़रूर दीजिए। वीडियो प्लीज़ लाइक कर दीजिए क्योंकि आप जब लाइक करते हैं, कमेंट करते हैं तो हम मोटिवेट होते हैं। Thank you so much for watching.